हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे सूजी से बहुत ही टेस्टी नाश्ता, जो healthy के साथ साथ टेस्टी भी है। तो चलिए मिलकर बनाते हैं। इसके लिए हमने आधा कप सूजी लिया है। सूजी आप कोई भी ले सकते हैं, मोटी या महीन, और आधा कप दही लिया है। जितनी आप सूजी लेंगे उतनी ही दही भी लेंगे। दही बहुत खट्टी नहीं होनी चाहिए, नॉर्मल सी होगी जैसा हम खाते हैं। इन दोनों को अब हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और उसके बाद एक साइड में 10 से 15 मिनट के लिए या इससे अधिक भी रख सकते हैं ताकि सूजी अच्छे से फूल जाए। अब हम स्टफिंग तैयार करेंगे। उसके लिए हम एक पैन या कढ़ाई लेंगे, उसमें एक बड़ा चम्मच तेल डालेंगे। जब तेल गर्म हो जाए तो उसमें डालेंगे आधा चम्मच राई और आधा चम्मच जीरा, एक चम्मच कुटी हुई धनिया, इसको हमने हल्का सा क्रश कर लिया है, चुटकी भर हींग और आठ दस करी पत्ता। इन सबको डालकर चलाएंगे और भून लेंगे। उसके बाद डालेंगे एक मीडियम साइज़ की बारीक कटी प्याज और दो हरी मिर्च, इसको भी हमने बारीक काट लिया है। प्याज का कच्चापन निकलने तक भूनेंगे। उसके बाद डालेंगे वन थर्ड कप बारीक कटी गाजर और वन थर्ड कप शिमला मिर्च, दोनों को हमने बारीक काट लिया है। एक मिनट तक चलाते हुए इसे भून लेंगे। इसी के साथ प्याज भी भून जाएगा, इसीलिए हमने पहले प्याज को ब्राउन नहीं किया था। अब ढककर दो से तीन मिनट तक धीमी आंच पर पकाएंगे। तीन मिनट बाद ढक्कन हटाकर चेक करेंगे और इसको एक बार फिर से चला लेंगे। अब डालेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच सौंफ पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच चाट मसाला, स्वाद के अनुसार नमक। सभी चीज़ों को डालकर मिक्स करेंगे और आधा मिनट भून लेंगे। उसके बाद डालेंगे एक तिहाई कप उबले मटर। मैंने फ्रेश मटर लिया था, इसलिए मैंने इसको पहले उबाल लिया है। अगर आप फ्रोज़न मटर लेते हैं तो गाजर और शिमला मिर्च के साथ पका लें। अब डालेंगे उबले हुए आलू, इसको हाथों से मसल करके डालेंगे। इन सबको अच्छे से भून लेंगे। उसके बाद मैशर की मदद से मैश कर लेंगे और डालेंगे बारीक कटी हरी धनिया, इसको भी मिक्स करेंगे और उसके बाद गैस को ऑफ कर देंगे। लास्ट में डालेंगे एक चम्मच नींबू का रस, इसको मिक्स करेंगे। अब बस स्टफिंग बनकर तैयार है। अब इसको एक साइड में रख देते हैं। अब जो सूजी का बैटर रखा था उसे चेक कर लेंगे। सूजी अच्छे से फूल गई है। अब इसमें एक चौथाई कप पानी डालकर मिक्स करेंगे। अभी घोल गाढ़ा लग रहा है तो एक बड़ा चम्मच और पानी डालेंगे, मिक्स करेंगे। अब डालेंगे इसमें इनो।
इनो डालने से पहले कटोरी को तेल से ग्रीस कर लेंगे, जिसमें हमें पकाना है।
अब सूजी के बैटर में एक पैकेट इनो डालेंगे और उसके ऊपर एक चम्मच पानी डालकर एक्टिवेट कर लेंगे। उसके बाद ग्रीस किए हुए कटोरी में दो बड़े चम्मच बैटर को डालकर स्टीम करेंगे।
अगर आपको हमारी ये रेसिपी थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें और भी ऐसी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। स्टीम करने के लिए कढ़ाई में पानी गर्म होने को मैंने पहले ही रख दिया था। पानी अच्छे से गर्म हो गया है। अब उसके ऊपर एक स्टैंड रखकर कटोरी को रख देंगे और ढककर हाई टू मीडियम फ्लेम पर 15 से 20 मिनट तक पकाएँगे। स्टीम बाहर न निकले इसके लिए होल पर थोड़ा सा गीला आटा लगा देंगे। 15 मिनट हो गए हैं, अब इडली को चेक कर लेंगे। किसी टूथपिक या नाइफ से चेक कर लेंगे। अगर क्लीन निकलता है तो इडली पक गई है। अब इसे कढ़ाई से बाहर निकाल लेंगे और ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद चाकू की मदद से किनारे से निकाल लेंगे। ये बहुत आसानी से निकल जाता है। इसी तरह से सारी इडली को निकाल कर एक प्लेट में रख लेंगे। इडली बहुत ही सॉफ्ट बनी है। अब एक इडली के नीचे वाले भाग में हरी चटनी लगाएँगे और एक इडली में टोमेटो केचप लगा देंगे। उसके बाद जो स्टफिंग बनाकर रखा है उसको टिक्की का शेप देकर एक इडली के ऊपर रख देंगे और दूसरी इडली उसके ऊपर रख देंगे। इडली बर्गर बनकर तैयार है। आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं, खाने में ये बहुत टेस्टी लगता है और healthy भी बहुत है। लेकिन मैं इसे हल्का सा स्लो फ्राई करूँगी, इससे बच्चों को ये बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। उसके लिए हमने पैन में एक चम्मच तेल डाला है। तेल के गर्म हो जाने पर आधा चम्मच राई डालेंगे। उसके बाद जो बर्गर बना कर रखा है उसे रख कर उलट पुलट कर सेक लेंगे। healthy tasty इडली बर्गर बनकर तैयार है। इसे आप चटनी के साथ खाएं या ऐसे ही बहुत ही टेस्टी लगता है। आशा करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।